नमस्कार बहुत स्वागत है आपका सावन के महनि में जवरवी बार का दिन आता है तो गुड का महाँ प्रयोंक किया जाता है गुड द्यक्ति की कस्टों को समाप्त करता है और दुखों को भी दूर करता है तो चले जानते हैं क्योंकि इसका कोई नुकसान नहीं होता और फाइदा तो जरूर होता है। इस टोटके को या उपाय को किसी के अहित के लिए मत कीजिएगा। नहीं तो इसका परिणाम बहुत बुड़ा हो जाता है। तो अपने लिए अपनी चीजों को बहतर करने के लिए ये परियोग आप चरूर करें। गुड़ के परियोग से आप दुरगटनाओं से बस सकते हैं। गुड़ का एक छोटा सा परियोग आपके जीवन के बहुत सारी परिसानियों को दूर कर सकता है। तो आज हम गुड जो इक से बनता है आपको पता होगा और एक ऐसा उपाय जो अगर खास दिन में किया जाए तो इसका फाइदा आपको जरूर मिलता है आप जिस भी टोने टोटके या उपाय को करें अपने अच्छी चीजों को होने के लिए करें दूसरे को नुकसान पहुशाने के लिए मत कीजिएगा तो चलिए हम जोतिस के अनुसार आज आज आपको एक छोटा सा उपाय बताएंगे देखे कई बार क्या होता है आप बे बज़ा गिर जाते हैं चोट चपेट लग जाती है मन में दुरगटना का भै बना रहता है अगर ऐसा कुछ जीवन में हो रहा हो तो इसका मतलब है आपका मंगल गड़बर है तब ऐसे में एक छोटा सा काम करें थोड़ा सा गुड हनुमान जी के मंदिर में जाकर अरपित कर दें हनुमान चालीसा पढ़ें और हनुमान जी से गलती छमा करने की प्राथना करें क्योंकि जब मंगल एक्टिव हो जाए तो थोरा सा चोट चपेट दुगटना के योग बन जाते हैं तो आपके संकट टल जाएंगे कभी-कभी कुंडली में सनी के साथ चुकि यहां पर जो सनी देप के पिता है सूरी देप वो अगर नीच का हो जाएं तो क्या होता है न खास कर अगर आपके छटे सप्तम अस्टम भौ में बैठ जाएं तो फिर ऐसे में सरीर में परिशानी जादा होती है अब इस इस्थिती में एक छोटा सा काम करें आप एक तो सुबह सुबह जो पहला आहार है वो गुड़ का खाईए थोड़ा सा और फिर दिन की सुरुआत करें और दूसरा आप गुड़ और गेहूं आपकी इक्षा जितना भी लेनी है आ आप आठ गराम भी ले सकते हैं 800 गराम भी ले सकते हैं आठ इसलिए क्योंकि आठ अंक सनिदेव का है और इसको आप बराबर मात्रा में लेकर पास के किसी मंदिर में या पीपल के नीचे रख दें तो आपके जीवन में जो सुरिक की परिशानी है वो समाप्थ हो जाएगी अब भूमी भवन को देने वाले भी मंगल होते हैं सूरे होते हैं अगर जीवन में भूमी भवन की प्राप्ती लाग प्रयास के बाद भी ना हो अपना मकान नहीं बना पा रहे हो तब एक छोटा सा प्रयोग करें किसी भी रविवार के दिन गाय को अपने हाथों से गुड़ खिलाएं और एक और छोटा सा काम जब आप गुड़ खिलाईएगा तो अपने हाथों से खिलाना है गाय अगर अपकी हतेली को चाट ले तो इसका मतलब है सिग्र अतिशिग्र आपकी मनुकामना पूर्ण होग और संभव हो तो सनीवार के दिन सनीदेप के मंदिर में च्छाया का दान करें तो ऐसा करने से भी आपकी संपत्ती प्रोपर्टी में ब्रदी होती है बहुत सिंपल प्रियोग है लेकिन इसके फायदे आपको जरूर मिलेंगे अब जब आप घर की सफाई करवाएंगे तो हमेशा ही एक बात याद रखिएगा रवी बार के दिन सफाई करवाते से में पानी में नमक या फिटकरी डाल कर पोच्छा लगवाएं या सफाई करवाएं तो आपके जीवन के धन की मुस्किलें दूर हो जाती है और धन अभी आता है कभी कभी क्या होता है आपकी मनो कामना लाग प्रियास के बाद भी पूर्ण नहीं होती धन परेशान कर रहा है कमाते बहुत हैं पर खर्च हो जाता है आप कहीं सही जगा investment नहीं कर पा रहे अब आप परेसान हैं क्या करेंगे मनो कामनाओं की पूर्ती के लिए एक छोटा सा काम करना चाहिए साथ गुड की छोटी छोटी डली ले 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 डेला वाला गुड मिलता है मारकेट में मिल जाएगा ठीक है अब उसको ले आईए साथ छोटे छोटे टुकरे कर ले अब इसको पीले रंग के कपड़े में इस साथ जो आपने रखा है गुड की डली और साथ हल्दी की गाठ इसको एक साथ बांध ले अब किसी भी गुरुवार या रवीवार के दिन रेलवे लाइन के पास या कहीं रोड में फेक दें अपनी मननत कहें आपकी मननत पूरी हो जाएगी कभी-कभी जीवन में बहुत प्रेसानी बढ़ जाती है करजों में आप फ़स जाते हैं धन है क्यों टिकता ही नहीं आता ही नहीं आता है तो चला जाता है ऐसे में अगर आप गुड का नियमित रूप से प्रियोग करें तो धन आता रहेगा और नियमित रूप से हनुमान जी को गुड का भोग लगाईए तो इससे भी धन की मुस्किलें दूर हो जाएंगी और आप धन के मामलों में लकी हो जाएंगे मंगल का संबन्द आपके भाई लोगों से है भाईयों से है और जो जब हम सुरी की बात करते हैं तो यहां भी सुरी को मजबूत करने के लिए गुड खाने की सला दी जाती है चुकि लाल रंग है गुड का अब अगर आपको अपने भाई बेहनों से नहीं बनती हो या फिर लाख प्रयास के बाद ना जॉब मिल रही हो अच्छी ना ही भूमी प्रोपर्टी हो रही हो तब ऐसे में एक छोटा सा काम कीजिएगा किसी भी रभी बार या मंगल बार के दिन थोड़ा सा गुड आप कहीं भी पीपल के पेड़ के पास जाकर उसको दबा दे ऐसा करने से आपके जीवन की परिशानी दूर हो जाएगी अगर आप ऐसा नहीं भी कर पाएं तो नियमित रूप से चीटियों को आप गुड डाल स आपके लिए सबसेश्ट रहेगा क्योंकि हनुमान जी अगर प्रसंद न हो जाएं तो जीवन के किसी भी परिशानी को आप तक पहुंचने ही नहीं देते तब हनुमान जी पहले उनसे टकरानी होगी परिशानी को फिर आप तक आएगी तो एक बात हमेशा ही याद रखेगा मंगल वार चतूर्थी तिथी नौमी और चतूर्दसी तिथी इन तिथियों में आप किसी भी दिन ये परियोग कर सकते हैं वैसे आप रवी बार के दिन आँखें बंद कर ये परियोग कर लें क्या करेंगे हनुमान जी का मंदिर जाएए थोरा सब गुड थोरे से भूने वे चने ले कर जाए और गुड के छोटे छोटे 21 यानि 21 टुकड़े ले लें अब एक घी का दिया जला लें और आप घुड का भोग लगाईए और भूना वÂ जो चना है हनुमान जी को घी का दिपक जला द इसके बाद हर्मान जी से प्रार्थना करें कि प्रभू जीवन में बहुत सारी मुस्किले हैं जिसके कारण हम आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं सरदा मन से विश्वास के साथ प्रार्थना करें और ये जो गुड की डली और आपने अर्पित किया है भुना वचना इसको आप 11 दिखें यहाँ पर क्या है ना 11 चना लेना है और 11 गुड की डली अब इसको आप हर्मान जी के सामने रखकर आप लगातार 21 दिन तक या फिर आप 21 टुकड़े रखकर एक ही दिन पुजा कर सकते हैं अगर जीवन में अस्थाई संपत्ती की प्राप्ती लाख प्रयास के बाद भी ना हो रहा हो और यदि आपके कुंडली का सुरी कमजूर हो जाए तब आप एक छोटा सा प्रियोग करें सुबह सुबह जो पहला आहार होगा वो गुड होगा यानि थोरा सा गुड़ खाकर जल्पी कर कारे को आरंब करें यानि कारे करने जा रहा हैं जो भी कारे अगर उसकारे को आप शुरुआत करते हैं तो आपके कारे को बीगनवाधाय दीरे दीरे समाप्त होने लगती的話 ऐगर आंप के मन में किसी भी दुरगटना या सरजरी का भैए हो तब तामवे के बतन मे गुड रखकर हनमान जी के मंदिर में दान दे दें और फिर वहीं पर बैट कर हनमान चलीशा का पाट करें ये परियोग आप कुछ समय तक लगातार करें तो गटना योग कट जाएंगे एक बात हमेशा ही याद रखे अगर चाहते हैं आपको नौकरी में खूब सफलता मिले प्रशासनिक सेवा में जाना चाहते हैं सरकारी नौकरी या फिर आप चाहते हैं जीवन में मान सम्मान खूब मिले आप दिन दूनी राज चोगुनी तरक्की करें तो रवी बार के दिन आप अद्रक और सर्सों का तेल का सेवन ना करें सर्सों के तेल के जगा आप कोई भी तेल खा सकते हैं और साथ ही साथ देखिए अद्रक का सेवन तो बिलकुल भी मत कीजिएगा नहीं तो आपका सूरे उतना आपको अच्छा फल नहीं दे पाएगा जितना आप उमीद चाहिए और रभी बार के दिन मश्ली खाने की मनाई है वैसे अगर आप चाहते हैं कि सरकारी नौकरी की प्रापती हो जीवन में आपका मान लेते हैं आपकी कुंडली में सूरिका राजयोग बना है तब ऐसे में दिन के समय नौन भिज मत खाईए रात किसमें आप खाली सकते मंदिर है एक दोने में या किसी चीज में आप थोरा सब गुड़ ले कर जाए और मंदिर में सिबलिंग के पास रख दीजिए हर कस्ट समाप्त हो जाता है कि इन में जहां तक संभव हो थोरा परहिज करें दर निवाद